Admission open. Play to 10th class in Cambridge Heights School, affiliated to CBSE board in New Delhi. During COVID-19 classes continue by live streaming classes.
क्या आपने कभी सुना है कि किसी बच्चे का जन्म हुआ हो और उसके 3 प्राइवेट पार्ट हों? लेकिन इराक में जन्मा एक बच्चा ऐसा ही इस दुनिया में आया। इराक के मोसुल शहर के दुहोक में जन्मे इस बच्चे के परिवार वाले भी दंग रह गए जब उसके जन्म के 3 महीने बाद प्राइवेट पार्ट में सूजन की शिकायत को लेकर वो डॉक्टर के पास पहुंचे थे। इस रिपोर्ट को लिखने वाले डॉक्टर शाकिर सलीम जवाली के मुताबिक 3 पेनिस वाला यानी ट्रिपहिलिया का पहला दर्ज केस है। रिपोर्ट में कहा गया कि इस बच्चे के परिवार में ऐसा कोई अनुवांशिक पतन का इतिहास नहीं रहा है। माना जा रहा है कि बच्चा जब गर्भ में था तब दवाओं के संपर्क में सही से नहीं आ पाया, इस वजह से ऐसा हुआ होगा। न्यूयॉर्क पोस्ट की खबर के मुताबिक जब बच्चा 3 महीने का था तब डॉक्टरों ने बताया था कि उसके 3-3 प्राइवेट पार्ट हैं जो एक दूसरे से जुड़े हुए थे। हैरानी की बात तो यह है कि 3 प्राइवेट पार्टों में से केवल एक ही सही से काम कर रहा था, यानी 2 प्राइवेट पार्ट जिनमें मूत्रमार्ग या यूरिन ट्यूब नहीं थे। डॉक्टरों ने उन 2 अतिरिक्त प्राइवेट पार्टों को सर्जरी के जरिए हटा दिया और 1 साल तक उसे कोई परेशानी नहीं हुई। जानकारी के मुताबिक ठीक इसी तरह का मामला भारत में भी 2015 में देखा गया था, जब एक बच्चे के 2 प्राइवेट पार्ट थे, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन ना होने या किसी जर्नल में इसकी रिपोर्ट पब्लिश ना होने से अभी के मामले को पहला मामला माना जा रहा है।